don't crash okay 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 last thing last line okay हमने है कर लिया windows 10 को and you can see here पर जो IP-डरे से वो सेम तुमिक्स दुर इस computer का है क्यों सारी को प्राया कें गया इस computer का है और है इस इस हम्हें गिई 192.168.0.102 तो हेलो दोस्तों आज हम सेखने वाला है कि आप केसे windows 10 को है कर सकते हैं जी हां मैं आपको practically दिखाने वाला हूँ कि आप Windows 10 को कैसे hack कर सकते हैं और इससे आपको पता चलेगा कि आप अपने Windows को या फिर अपने computer को कैसे safe रख सकते हैं लेकिन उससे पहले मैं आपको दो पॉइंट बताना चाहता हूं जो हमारे चैनल के लिए बहुत ही important points होने वाले हैं सबसे पहला point यह है कि यहां पर कुछ लोग है 20-30% लोग है हमारी viewers है जिन्हें हिंदी समझ नहीं आ रहा तो इसके लिए यार मिहां पर मैं solution लाए हो कि आज से और इस वीडियो से अगले बाकी future video जितने भी आने वाले हैं मेरे हर एक video में English subtitles available होंगे मेरे वीडियो में को के तो यहां पर आप अराम से जिन्हें हिंदी समझ नहीं आता वह भी हमारे वीडियो को enjoy कर सकते हैं और ethical है कि आप टेक्नोलोजी सीख सकते हैं ठीक है सेकेंड पॉइंट है कि हमारे जो सब्सक्राइबर या फिन नौन सब्सक्राइबर काउंट है उसके बारे में आप में आपको बताना चाहता हूं कि यहां पर जितने भी सारे व्यूवर्स है कि मैं आपको प्रेक्रेक्र दिखाता हूं कि यहां पर यहां पर देख सकते हैं ह इसको बैलन्स करने के लिए यार रिक्वेश्ट करोगा कि जितने भी विवर्स है वो हमाया चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए क्योंकि यार हमाया चैनल में सब्सक्राइबर काउन बहुत कम है आगर आप कम्या अगरव में my works करता होँगा अगर आपको कुछ नॉलइस्ट आपको मिलता है मेरे वीडियो सब्सक्राइब कीजिए और के बहुत सब्सक्राइब कीजिये आपके अच्छा अच्छे टेकनोलोजी रिलेटएड एथिकल ऐंग अनबॉक्सिंग टुट्योरीयल बहुत सारे वीडियो से लाता रहता हूं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और एंजॉय कीजिए अच्छा नहीं लगता कि यार इतने ज्यादा अंस्क्र सब्सक्राइब लोग हैं ठीक है 98.5 की यार बहुत ही ज्यादा हो चुके तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा तो चलिए अभी हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि यार आप Windows 10 को कैसे है कर सकते हैं इससे पहले मैं आपको बताओ कि आप कैसे Windows 10 को है कर सकते हैं यहाँ पर मैं एक छोटा सा आपको डिस्क्रीम बताना चाहता हूं कि यार यह जो वीडियो यह कंपलीटली एजुकेशनल पॉपस के लिए यहाँ पर किसी भी तरह के इल्लेगल एक्टिवीटी को प्रमोट करने के लिए यह वीडियो नहीं बना रहा हूं second thing यार यहाँ पर इतने भी तरह के हैकिंग हो रहा है यह स्यारे के सारे हैकिंग मेरे खुद के नेटवर्क खुद के कंप्यूटर या एक वर्चौल मशीन पर हुआ है किसी भी तरह के दूसरे के नेटवर्क या दूसरे के कंप्यूटर को हैक नहीं किया गया है और इसी तरह में आपसे भी एक्सपेक करोगा कि या आप यह जितने भी हैकिंग है अपने खुट के computer अपने एक virtual machine पे experiment करने के यूज करें यहां पर दूसरे के network या दूसरे के computer को hack करने के लिए without permission hack करने के लिए यूज ना करें और यहां पर अगर आप यह अपने main computer पर hacking करना चाहते हैं तो यहां पर मैं आपको बताना चाहता हूं कि यह जो hacking है बहुत ही dangerous है यहां पर आपका computer को destroy कर सकता है या फिर आप computer का OS है उसको भी destroy कर सकता है तो इसलिए यह जितने भी hacking है आप एक virtual machine में करें और यहां पर अपने खुद के main computer पर यह hacking ना करें तो यहां पर चलिए देखते हैं कि आप कैसे Windows 10 को hack कर सकते हैं तो सबसे पहली बात है कि यहां पर जो हम hacking करने वाले हैं यह completely remotely होने वाला है यहां पर किसी बितर की trozone वायरे से worm यूज नहीं करने वाला हूं एक hack करने के लिए और यहां पर यह बताना चाहता हूं कि यार इसके लिए हमें एक exploit की ज़रुवत होती है और यहां पर एक port या फिर एक gateway हमें देखना पड़ता है कि किस gateway जे हम यहां पर hacking को डाल सकते ट्राइ करने वाले है और जो विंडोज है यह विंडोज है यह विंडोज है तो इस machine को हम hack करने वाले है ठीक है तो सबसे पहली बात है कि हमें यहां पर एक exploit चाहिए अगर हमें किसी तरह के गूबल पर जाके किवी 2020-0796 और यहां पर इंटर कर देते हैं ठीक है और यहां पर हम वेट करते हैं और यहां पर टाइप करते हूं कि यार हमें टूल चाहिए क्योंकि मेटास्परेट में इस exploit यह exploit आपको मेटास्परेट में नहीं मिलेगा और इसलिए हम इसको मैनुली डाउलोड करेंगे मैनुली पोर्ट लिजन करेंगे और उसके बाद हम इसको इंप्लिमेंट करेंगे तो अगर मैं आपको इस exploit के बारे में थोड़ा कुछ बूच बताऊं तो यहां पर इस फर्स लिंक पर आप जाके क्लिक करिए पे लिए चरह मुश्च का और यहां पर नीचे आप कि आफ, आप सकते हैं किkes рецеп和 काम करनेयाchmal करें किकेंगे कशो पडर्शन का मुप्वाद है, और इसके लिए आपको सबसे पहले उस टार्गेट का जो है पीप सकैन करना पड़ेगा पिशी थी इचारीट का आई-पी स्कैन करना पड़ेगा और देखना पड़ेगा किया फोर-four-five-फाइप उस-टार्गेट का उपन होना चाहिए तो इससे मैं आपको दिखाता हूँ इसका आई-पीडिस से में पहले पता लगाना पड़ेगा तो cmd तो आपको पता ही होगा रही है आपने जो वर्शल मशीन है कुछ जादी स्लो चलते हैं या ठीक है तो अभी यहां पर मैं इसका सिर्फ आई-पीडिस पता लगा हो नहीं आप आप आई-पीडिस बहुत आसानी से पता लगा सकते हैं एक नेटवर का जितने भी आपके इस मशीन का जो 445 port है वो ओपन है कि नहीं थे हो तो इसके लिए हमें यहां पर एन-map स्कान करना है पड़ेगा तो इसके लिए जो कमंड होगा वह सुडो एन-map-s-capitalis 192.168.10 जो मैंने थोड़ी देर पहले किया था और इसके लिए हमें इसको इसको स्कान करना है ठीक है यहां पर आपको पुछेगा अगर आप सुडिस करेंगे तो यहां पर आपका मशीन का पासवर्ड डाल देना है ठीक है और यहां पर देख सकते कि हमारा बताना चाहत हो कि यहां पर जितने भी तरह के हों में कंप्यूर्ट होते हैं उनका जो यह 445 अजिए 445 जो पोट होता है मोस्ट अपील टाइम्ट था लिकिन आप जितने भी तरह के में मुल्टिनेशनल कंपनी सोगे बड़े बड़े इसेक्क्रस होगे उनके जो यह 445 पो होता है, ठीक है? तो यहां पर 445 port जो है, वह ओपन है, तो हहां पर हम मालों पड़ गया है कि इसको हम ये करके hacking स्टार्ट कर सकते हैं, तो चलिए, देखते हैं कि हमें क्या करना पड़ेगा, अगर hack करना है तो यहां पर हम जा के जो यूसेज है इसको हम पड़ते हैं ठीक है और देखते हैं कि हम कैसे Windows 10 को है कर सकते हैं सबसे पहले बात यह है कि यार मेक्शूर पाइटन एंड येनकैट आर इंस्टॉर ठीक है आप अपने मेन कंप्यूटर पर यह है जो है वो रन करें अपने वर्चुल मशीन पर ठीक है अगर आप यह अपने मेन कंप्यूटर पर रन करेंगे तो आपके मेन कंप्यूटर सेफ रहेगा यहां पर आपके मेन कंप्यूटर किसी पितर के डामेज नहीं होने वाला है और इस कि मैं आपको दिखाऊंगा तो यहां पर मैंने डाउनलोड करके रखा है इस फाइल को ठीक है SMBleedingGhost.py file according to script output अब यहां पर second point जो है थोड़ा बहुत not satisfying है क्योंकि यहां पर अगर आप कुछ batch file जो है कागर कंप्यूटर पर रन करना चाहते हैं तो यह hacking कैसे हो सकते है लेकिन अगर आप यहां पर जो note है अगर पढ़ेंगे you might be wondering why it's necessary to run the cat target offset.batch file or sorry script on it on a computer and it doesn't affect the whole point of remote coding execution being remote अगर यहां पर रन करेंगे तो याप कैसे पता लगा सकते हैं क्यार एक remote hacking है यहां पर simple explanation है क्यार इस offset are not random and are the same on all windows instances of the same window version तो मतलब है क्यार यहां पर बहुत सारे windows versions और different different versions के different different offsets आपको चाहिए ठीक है तो इसके लिए अगर आप यहां पर 10,000 windows है और सारे के सारे जो windows से same version है 10,000 computers में same version है और अगर आप किसी एक computer में यह batch file रन करेंगे और उसके offsets कॉपी करके आप python file जो file है main python file पे save कर देंगे तो यह python file है python file जो है आपको सारे के सारे 10,000 windows computer पर रन करेंगा ठीक है तो यहां पर आपको सिफ कोई एक window चाहिए जो same version पर रन करता हो आपके target computer पर और आपको offset copy आपको paste कर देंगे और आप normally आप यहां पर execute कर सकते हैं और यहां पर हम जो second point है उसको हम पहले execute करके मैं आपको दिखाता हूँ ठीक है तो इसके लिए आपको जाना पड़ेगा अपने target computer पर ओके और यहां पर आपको find download करना है पड़ेगा same batch file ठीक है जो file है जो cve 2020 file है उसको आपको download करना पड़ेगा और मैंने आपको पहले से download करके रखा है ठीक है और इसके बाद आपको यह जो cal target offset batch file है उसको run करना पड़ेगा और इसको run करते ही यहां पर आपका command from open हो जाएगा और इसको calculate करना शूरू कर देगा offsets और यहां पर थोड़ टाइम देज़े इसको finish करते हुए और यहां पर फिनिश हो गया यहां पर जो offsets है इसको आपको जो python file उसमें set करना पड़ेगा अब कैसे set करेंगे आपको जाना पड़ेगा नॉर्मली यहां पर ठीक है जो folder यहां पर जाना पड़ेगा यह जो python file इसको आपको open करना पड़ेगा notepad में और मैं आपको open करके दिखाता हूँ open with notepad और यहां पर जाके यह जो offsets है इनको according to this offsets set करना पड़ेगा मैंने already यहां पर जो values है यहां पर जो मेरे लिए यह दो values चेंज थे तो मैंने यह दो values चेंज कर दिये ठीक है और यहां पर आप ऐसे करके इस file को save करके आराम से close कर दीजिए और इसको भी close कर दीजिए इसकी कोई जरूत हमें है नहीं next हम चलते है कि आदेखते है कि next हमारा step है क्या करना है next step यह है कि return ncat with the following command line argument ncat.lvp port ठीक है अब यह ncat जो है यह जो command यह window के लिए है लिकिन हमें चाहिए पाया लिकिन हम यहां पर listen करने वाले हैं kalylnix में ठीक है क्योंकि आपको फिर से जाकि ncat install करना पड़ेगा windows पे जो एक और extra step हो जाएगा तो यहां पर नॉर्मल हम जो ncat है वो नॉर्मली kalylnix के साथ प्री इंस्टॉल आता है तो यहां पर हम kalylnix पर listen करने वाले हैं ठीक है तो इसके लिए command यह होगा enc.lvp और यहां पर नमबर जो है वो 444 हम यहां पर listen करने वाले हैं और क्योंकि हम एक port चाहिए होगा communicate करने के लिए तो 4x4 जो है वो port नमबर होगा communicate करने के लिए उस machine से इसको enter करते हो और यहां पर listening करना start हो जाएगा इसको ऐसे छोड़ दीजिए next हमें क्या करने है अब यहां पर यहां पर यहां पर जाके देखते है next run the bm sm bleeding ghost python file with the following command line argument हमें पर command क्या है sm bleeding ghost.py target IP मतलब कि जो target आप जो target machine का IP है वो डालना पड़ेगा next receiving cell IP जो हमारे kailinix का receiving क्योंकि kailinix receive कर है तो kailinix का IP डालना पड़ेगा और जो port है वो 444 है जो हमने दिया था receiving okay तो यह जो command है यह आपको अपने mail window पर रन करना पड़ेगा क्योंकि मैं आपको बताया था कि यहां पर पाइथान files है इसमें कुछ लाइब्रेस है जो सिफ windows पर रन करेंगे linux पर नहीं रन करेंगे तो इसके लिए main computer जाए cmd type कीजिए और इसको open कर लीजिए ठीक है नेक्स्ट हमें यहां पर करना पड़ेगा हमें यहां पर उस directory पर जाना पड़ेगा जहां पर आपके files stored है तो यहां पर मैं जल्दी चला जाता हूं तो यहां पर अगर आप रन करना चाहते हैं इस इसके लिए आपके main computer पर python इंस्टॉल होना चाहिए आप नॉमली गुर्ट बजा पर सब्सक्राइब कि आपको मिल जाएगा ठीक है तो यहां पर python इंस्टॉल कर लीजिए और यहां पर जो कमेंड होगा वह होगा python क्योंकि यहां पर python फाइल करने वाले हैं और जो python फाइल का नाम प्लीडिंग गोस्ट डॉट पाई नेक्स्ट हमें देना पड़ेगा टार्गेट का इफ-config और हमारा आई पर डैसे 103 अचा है 102 103 आस पास ही है 192.168.0.103 और नेक्स्ट में देना पड़ेगा port number जो है four times four okay so before मैं यहां पर code execute करके मैं आपको दिखाऊं यहां पर मैं आपको एक चीज़ पताना चाहता हूं कि यह जब इस तरह के exploits आप execute करते हैं तो यहां पर most of the time most of the time यहां पर आपको जो टार्गेट कंप्यूटर होता है वो क्रैश कर जाता है और यहां पर यही एक problem है इस तरह के exploits पर ठीक है तो यहां पर मैंने जब इसको लास्टेम रंग किया था तो यहां पर जो exploit था वो दो बार computer को crash कर चुका था ठीक है और तीसरी बार इस exploit ने रंग कर दिया था ठीक है तो इस बार देखते हैं कि यह exploit कितने समय मतलब कितना बार इस computer crash कर तो यहां पर यह मैंने Windows 10 जो computer नेकर इसको ओसकर नटिंद पर एसका है दिखाने के लिए एक हाँ आपकी कोड़ हैं तरफ यह के स्टर्टेश कोड़ है कर लिए के की नहीं होता है और कि हuationsद में ँभम होपकोफुछ लीए डिदो लिलेह गूत मैं इसको लेके नहीं किया लेकिन इससम्यार सबसे एक एक्जिकुट करते हुए यहाँ पर छी यार वो बता नहीं सुकत को ठीक है परस्टाइम ही इसने अब मैं आपको दिखाता हूं यहां पे जाके जहां पर हम लिजन करने वाले थे यहां पर यह देखिए हम है कर लिए हमने है कर लिए विंडोस 10 को और यहां पर मैं आपको नॉर्मल जो कमांड एक्जिग करें दिखाता हूं जैसे कि ipconfig पिक है और यहां पर आइपी अडरे से वह सेम डुसें इस कम्प्विटर का है वह को सारी इस कप्विटर का नहीं कहां गया हां इस कम्प्यटर का है आप है तो आप यहां पर और कुछ कमेंट एग्जिट primero करके दिखाता हूं जैसे कि कि और यहां पर सारे डिरेक्टिस आँटे कर ऊज़ो मेंैं अधिर ओ Sense等一下 हम एक आथरडी सिस्टेंट थेह वुट हे फ्रिविलिजीज हमें मिलता है के कि यहन कि यहां पर हम स्टप में ठीक हो इसनी प्रड esperar कामें करके और मैं यहां पर आप पो Confederacy कि यहांप देख्oral और यहां पर आगे और कि ad arriv है और यहां पर जाल के रिग करके उस टूपने और यहां पर पुर यांजंके इंड一下 ऻुला फाल सी और यहां पर यहां दिखाता हूं डेक्स्टोप ने डाउनलोड पर में डिखाता हूं तो यहां पर देख सकते हैं जो हमने फाइल बनाया था वह यहां पर है हमने सक्सेश्फुली विंडोस 10 को है कर लिया है ठीक है और फर्स्ट राइम यह इसने कोड एक्जीकूट कर दिया तो यहां पर बहु तरगेट विल प्रॉबबबली क्रैश तो अभी मैं आपको दिखाता हूं कि एक्ट्रिट क्रैश के तो कैसे होता है तो यहां पर मैं एंटरप्रेस करता हूं आप देख सकते हैं यहां पर विंडोस 10 क्रैश कर गया तो हो फर्स्ट राइम यहां पर आपका जो अगर आप ए लिए इसने यह कोड को वर्क कर लिया तो यह था आज के वीडियो के बारे में और होपफुली आपको मजा होगा विंडोस 10 को है करके ठीक है और अगर आपको मजा होगा तो इस वीडियो को लाइक कीजिए हमें चाहां को सब्स्क्राइब कीजिए यहां पर मैं एक और पॉ आप अपना ट्रै कीजिए कोडिंग यहां पारींग ट्रीकेश तो हम अपने इंस्त्राग्राम पे लिंक प्रिक्शं में वहाँ पे जाकर आप मुझे इंस्स्टराम पे फॉलो कर सकते हैं और Sunday, next day, यहाँ पर हम उस question को solve परेंगे, मैं आपको उसका solution बताऊँगा, तो make sure कि आर इसके लिए भी tune रहे हमें चाहिए को subscribe कर दीजिएगे, और अगर आपको वीडियो अच्छा लगाओ तो इस वीडियो को like कीजिए, share जरूर कीजिएगा आपने दोस्तों के साथ,